आज का शब्द है नखरे। प्रधानमंत्री ने कहा नखरे नहीं चलेंगे, आप आइए सदन में बात कीजिए, चर्चा कीजिए। भाई ये अब ये विपक्ष तो एक एक शब्द सुनता है। अब वो जून 25 जून की 50वीं वर्षगांठ याद दिला रहे हैं, कह रहे हैं नखरे ना करना इस बार सदन के अंदर। तो क्या उम्मीद करते हैं ऑपोजिशन से आप?
देखिए, एक तो ये कि प्रधानमंत्री जी ने नखरे बोला है तो नखरे तो जब किसी से आप प्यार मनुहार जिससे कुछ उम्मीद रहती है उसके लिए नखरे का इस्तेमाल, नखरे गुस्से में नहीं इस्तेमाल किया जाता।
अरे रे अरे रे रे,
ये थोड़ा सा, और अगर उस भाव में है तो अच्छा है इसी के लिए।
प्यार और मनुहार के आपने परिभाषा ही बदल दी है।
इसी नहीं नहीं, नखरा शब्द जो है ना, नखरा है ही वही कि जिसमें अंदर से गुस्सा नहीं होता, गुस्सा दिखाना होता है, और थोड़ा जो मनाने वाला आ जाए तो मान जाना होता है, ये होता है नखरा। नखरा ये नहीं होता है कि किसी के लिए बहुत गुस्से में बैठे तो उसको नखरा थोड़ी नहीं कहेंगे, वो तो फिर बहुत सी चीजें होती हैं। तो अगर प्रधानमंत्री विपक्ष में नखरा देख रहे हैं तो उसका दूसरा पहलू यह है कि किसी बात पर वो नखरा कर रहे हैं, यानी कुछ उनके मन में है जिसके लिए सरकार को मनाना चाहिए। लोकतंत्र की खूबसूरती भी इसी में है। लोकतंत्र का जिसको कहें कि बहुत सुंदर दृश्य है कि अगर विपक्ष किसी बात पर नहीं मान रहा है तो उसको आप मना लीजिए।
मैं बता देता हूं किस बात पर नहीं मान रहा है। पर हम यहां बैठेंगे, जहां ये बैठे हैं हम यहीं बैठेंगे।
अब देखिए, ये वाला तो थोड़ा सा ये ये इसको फिर इसको फिर नखरा, इसको नखरा नहीं, इसको फिर अड़ियलपना कहते हैं।
लड़ाई तो यही है, कुर्सी की।
और अड़ियलपने का तो फिर दूसरा इलाज होता है, नखरे का मान मनुहार होता है, अड़ियल पड़े का पने का तो इलाज होता है। लेकिन जो प्रधानमंत्री के आपातकाल की याद दिलाने पर आपने कहा कि ये देखिए प्रधानमंत्री जी ने भी कुछ नहीं छोड़ा, मुझे लगता है वो बहुत जरूरी था। क्यों जरूरी था? इसलिए नहीं कि कल 25 जून आ जाएगी और 1975 की आधी रात की याद सबको, काली रात की सबको याद आ जाएगी। असल बात यह है कि यह पूरा चुनाव ही इसी पर लड़ा गया कि मोदी तानाशाह है, मोदी जब 4 जून को जीत जाएगा, शपथ लेगा तो सब चुनाव उनाव बंद कर देगा, इस संसद में ताला लगा देगा। बताइए, इतनी खूबसूरत संसद बनवाने के बाद आज तक कोई नेता नहीं बनवा पाए, वो भला ताला लगवाते। उसको तो जो जो चीज आप अर्न करते हैं, कमाते हैं, उसको फ्लॉन्ट करते हैं, उसको दिखाते हैं। तो मुझे लगता है कि ये, लेकिन किसने लगाया आपातकाल? 50 वर्ष पूर्व श्रीमती इंदिरा गांधी जी ने लगाया। करीब करीब पौने दो साल इस देश के लोगों के सामान्य अधिकार सब छीन लिए गए। अब कोई ऐसा नहीं कर सकता। और मुझे याद है, नया नेशनल मीडिया सेंटर बना था तो वहां मेमोरियल लेक्चर की शुरुआत हुई तो अरुण जेटली जी ने एक बात कही थी कि आज के समय में ये सब नहीं हो सकता। पहले का समय अलग था कि चलो चार अखबार है, चार टीवी चैनल है, तब तो खैर टीवी चैनल थे नहीं, उसको बंद करा दो, अपना आईबी मिनिस्टर लगा दो कि कॉपी पहले यहां चेक होगी। आज ये जिसको कहते हैं ना कि ऐसा समय है जिसमें कहीं से भी सूचना आ सकती है।
जी।
तो मुझे लगता है ये प्रधानमंत्री ने बिल्कुल दुरुस्त बात की है और इन दोनों चीजों को संदर्भ में विपक्ष को भी लेना चाहिए।
कल 25 जून है और प्रधानमंत्री या भाजपा या एनडीए इस बात को नहीं उठाता, इस बात की तो कोई भी उम्मीद नहीं कर रहा था। लेकिन जब आपने कहा कि भाई मनाने की कोशिश करनी चाहिए या ऐसा मतलब नखरे शब्द का उन्होंने इस्तेमाल किया, तो अगर वो किसी बात पर रूठे हैं तो मना लिया जाए।
वो प्रयास तो नहीं दिखा ना। उसमें तो आप ये कोशिश करते हैं अच्छा इनको ये बात बुरी लगती है, इनको ये बात चुभती है, चलो इस इस बात का मेंशन छोड़ दो, अभी मत बोलो। लेकिन उन्होंने तो वो भी नहीं कहा। राहुल जी, आप ये भी कह दिया भाई इस बार जरा नखरे वखरे छोड़कर बात अच्छा ठीक है, कंस्ट्रक्टिव बात करना, तो ये कोई मनाने वाली बात तो नहीं थी।
देखिए आज सुबह क्या आज सुबह क्या हुआ? सारे विपक्षी दल के नेता जुटे और गांधी जी की मूर्ति के पास गए और उन्होंने वही कॉपी संविधान की
जहाँ जहाँ मूर्ति नहीं है।
गांधी जी की मूर्ति नहीं है वहां पे अब, वो वहां थी।
नहीं जहां नहीं है मान लीजिए वहां हटा दी गई वहां पे पहुंचे और वही वाली कॉपी जो लाल रंग की है मैंने जितनी संविधान की कॉपी देखी है वो ब्लैक और गोल्डन कलर की जो संसद में भी रखी गई है।
हम्म।
हाँ, ब्लू पे या ब्लैक पे, ठीक बात है।
तो ब्लैक या ब्लू और गोल्डन कलर की है। और ये संविधान की कॉपी कुछ नई है जो लाल कलर की है। तो वो लाल कलर की कॉपी दिखाई और कहा कि हम जो है इस संविधान की रक्षा करेंगे और हम जो है किसी हालत में जो ये सरकार है बीजेपी की या एनडीए की, इसको इस संविधान से छेड़छाड़ का की इजाज़त नहीं देंगे। ये कहा। तो उसी का जवाब आपको प्रधानमंत्री ने दिया। देखिए प्रधानमंत्री बड़े सोच समझ के बड़े चीज़ों को बड़े अच्छे से समेटते हैं और उन्होंने उसी का जवाब दिया कि देखिए संविधान से छेड़छाड़ या संविधान को अगर किसी ने पलटा था तो वो थी कांग्रेस पार्टी जिसमें इंदिरा गांधी ने इमरजेंसी लगाई थी। तो हमारे पे ये बीजेपी या एनडीए पे ये आरोप नहीं है, ये आरोप कांग्रेस पे है जो आज उसी संविधान की कॉपी को लेकर लेकर पूरे चुनाव में घूमी और उसने कहा कि देखिए ये बीजेपी संविधान बदल देगी, इसको चेंज कर देगी, आरक्षण हटा देगी, वही किया उन्होंने।
हम्म।
तो बनता है प्रधानमंत्री का भी उसका जवाब देने का कि भाई आपके काम जो हैं वो दिखाई देते हैं हमें।
भाई दोनों सेनाएं लेकिन बड़ी डट करके आज आई थी। जैसा उन्होंने बताया कि इधर से पूरा विपक्ष जो है वो वो संविधान की कॉपियां लहराता हुआ आया, मोदी जी ने वहां से साफ कर दिया कि
काफी छपवाई हैं वैसे लाल कलर की उन्होंने कॉपियां, सबके हाथ में थी।
वो वो राहुल गांधी के पास जो होती है वो सबकी अलग अलग है।
नहीं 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 नहीं
नहीं सबकी
सपा वाले अलग लेकर के
नहीं, मैं
नहीं
आए हैं या अलग
बताता हूँ,
नहीं नहीं,
लाल
लेकर के आए हैं,
सपा की ही अलग है।
कलर की कॉपी,
सपा की अलग है।
हाँ, बाकी लाल ही है।
मैं बताता हूँ। वो जो राहुल गांधी जो संविधान की कॉपी लेके चल रहे हैं वो मेरे पास भी है और वो बेसिकली नहीं नहीं वो जैन बुक डिपो पे आप जाइए और वहाँ से वो वो जो कह रहे हैं ना वो वो एक छापता है बड़ा कंसाइज के तौर पर, बहुत छोटा रहे,
ये तो आपने कभी ये तो कभी बताया ही नहीं इन्होंने।
संविधान का गुटखा।
गुटखा
हाँ गुटका टाइप का है, वो लेकर के वो हमें भी एक सुप्रीम कोर्ट के एक वकील ने ही मुझे वो दिया था, क्योंकि हम भी हमेशा उसको रखते थे।
हम्म, जी जी। तो सब संविधान बचा रहे हैं आज।
अच्छा देखिए ये तो प्रतीकात्मक है, उनको एक पॉलिटिकल नैरेटिव क्रिएट करना है इसलिए वो लेकर के आए, इसका कोई मायने नहीं है, कोई इसका मतलब नहीं है। वो एक बनाना चाहते हैं, नैरेटिव क्रिएट करते रहना चाहते हैं। अब प्रधानमंत्री जी ने पलटवार करके उनका जवाब दिया है।
ब्लू नहीं है, black, ब्लैक एंड गोल्डन
दूसरी बात, मुझे लगता है एक सलाह दूंगा, यदि प्रधानमंत्री के लोग यदि सुन रहे हो तो,
original copy ये ब्लैक एंड गोल्ड, ब्लू नहीं।
जी जी।
यदि प्रधानमंत्री दफ्तर सुन रहा हो या कोई भी सुन रहा हो भारतीय जनता पार्टी के लोग या उससे संबंधित जो वाकई इनको ये मैंडेटरी कर देना चाहिए कि प्रधान जो भी संविधान सभा ने संविधान पास किया था उसमें भगवान राम के चित्र, भगवान कृष्ण कुरुक्षेत्र का मैदान और भगवान महावीर, भगवान गौतम बुद्ध, वो सारा सचित्र ही कॉन्स्टिट्यूशन सभी के हाथों में जाना चाहिए।
ओरिजिनल वाला कह रहे हैं।
ओरिजिनल उसी की उसका उसमें से कोई भी पेज आप नहीं हटा सकते हैं ऐसे। ये अपने आप में अपराध है, आप नहीं हटा सकते थे। लेकिन मैं ये कह रहा हूं, आप धाराएं चेंज कर रहे हैं, ये अच्छी बात है, वो कीजिए, लेकिन वो पेज के साथ ही संविधान में संशोधन तो होते रहा है भाई। संविधान में संशोधन हुआ, कांग्रेस पार्टी ने संशोधन किया, जनता पार्टी आई तब संशोधन हुआ, भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई तब हुआ, और नरेंद्र मोदी की सरकार ने भी संविधान में संशोधन किया। संविधान में संशोधन ठीक है, लेकिन वो जो रंगीन चित्र है वह भी संविधान का हिस्सा था और वो भी होना चाहिए।
हम्म। उसको हटाया क्यों, ये समझ में नहीं आया आपको।
मैं, मैं
जो जोड़ना घटाना है कर लेते भाई, जो लेकिन ओरिजिनल में जो चित्र थे वो क्यों हटाए?
देख इसलिए हटाया क्योंकि उससे जो भारत का सांस्कृतिक बोध जा रहा था उसको खत्म करने का पाप इसी नेहरू का, नेहरू की पार्टी ने किया है, वामपंथियों के दबाव में किया है।
ठीक है
इस चीज को समझना चाहिए। और भारतीय जनता पार्टी अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी तब भी नहीं की, इस अभी भी नहीं।
सर, जरा आज के आज के पॉलिटिक्स पर आते हैं।
अब पर बात आते हैं। देखिए, मुझे लगता है कि संसद में ये तेवर दोनों तरफ से चलने वाले हैं।
बिल्कुल
विपक्ष ये मान करके चल रहा है कि सरकार के साथ प्रधानमंत्री जी का कहना है कि भाई संसद तो, कल जो समीर जी कह रहे थे, बहुत अच्छा एक शब्द में समीर जी ने कहा था कि भाई आप सड़क की लड़ाई सड़क पे लड़िए, संसद तो संवाद का है, मुद्दों पर गंभीरता से बात, कितना कोई पढ़ लिख करके आता है इस पर निर्भर करता है ना। देखिए, जब हल्ला हंगामा हो तो पढ़े लिखे और अनपढ़ दोनों का सब सब प्रश्नों का मान बराबर हो जाता है। वैसे ही टेलीविजन डिबेट में एक पढ़ा लिखा आदमी आए और न ही पढ़ा लिखा आदमी आए, हल्ला हंगामा होता है तो दोनों का मान बराबर हो जाता है।
जी।
वही हालत संसद में है। प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि संसद तो संवाद का हिस्सा है, कानून।
संवाद होगा या हल्ला होगा, आपको क्या लग रहा है?
मुझे ऐसा लगता है कि जो विपक्ष का तेवर है, विपक्ष मान करके चल रहा है कि जो हमने किया है, जो जो नखरा जिसे प्रधानमंत्री ने कहा, वो नखरा ऐसे नहीं कर रहे हैं, हल्ला हंगामा, ये देख लीजिएगा। मुझे लगे, मुझे लगता है कि जैसे ही नीट का एक पेपर, नीट का होगा, नेट का होगा, इसी पर कम से कम ये भेंट चढ़ जाएगी पूरा।
अरे वो शुरू हो गया। वो आज जब धर्मेंद्र प्रधान अपनी शपथ लेने के लिए आए सांसद की, तो उस वक्त नारे वारे शुरू हो गए।
वोटिंग हुई।